हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने channel Doorstep Education Point पर हार्दिक स्वागत है। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। आने वाले वीडियोस को मिस न करने के लिए बेल आइकन प्रेस कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर लें। तो दोस्तों, जो आज हम चैप्टर करने वाले हैं वो हमारी क्लास सिक्स की NCERT की साइंस से लिया गया है। ऑब्वियस सी बात है, आपने जो कैप्शन है वो ज़रूर पढ़ा होगा, तो वहाँ पर लिखा भी हुआ है Separation of Substances की वो हमारा फिफ्थ लेसन है। इसमें हम क्या पढ़ेंगे, अगर हम कल की बात करें तो कल हमने कौन सा पढ़ा था कि जिसमें हमने मटेरियल जो भी वस्तुएँ होती हैं उनको हमने डिवाइड किया था किन में, बहुत सारे पार्ट्स में, कि जैसे कि जो चीज़ें होती हैं कुछ भारी होती हैं कुछ हल्की होती हैं, जैसे कि कुछ डूब जाती हैं पानी में, कुछ नहीं डूबती, कुछ चमकती हैं, लकड़ी की बनी होती हैं, प्लास्टिक की बनी होती हैं। तो इसी तरह हमने बहुत सारी यहाँ पर बातें कह सकते हैं कि हमने कैटेगराइज किया था। आज हम बात करेंगे Separation of Substances कि जैसे कि अगर आप यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है कि आपको यहाँ पर एक पिक्चर दिखाई दे रही होगी, ठीक है, ये किस चीज़ की पिक्चर है, तो यहाँ पर आप चाय तो ज़रूर पीते होंगे। तो आप चाय पीने से पहले जब भी आपकी मदर चाय लेकर आते होंगे तो वो क्या करते होंगे, एक छाननी टाइप होती है, ठीक है, उसके द्वारा जो चाय पत्ती होती है उसको निकाल दिया जाता है और चाय को पी लिया जाता है। तो चाय पत्ती को हम क्यों नहीं पीते, है ना, उसको क्यों निकाल देते हैं, क्योंकि वो अनवांटेड है, क्योंकि जो भी हमने उसमें से निकालना था वो तो हमने बॉयल करते टाइम ही, जब हम चाय को कुक कर रहे थे तभी हमने निकाल उसमें से निकाल लिया। तो इसी तरह बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनमें से अनवांटेड जो चीज़ होती है उनको निकालना पड़ता है। आप अगर बात करें यहाँ पर दही से मक्खन निकालने की, ठीक है, तो यहाँ पर हम कैसे निकालते हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पर उसकी भी पिक्चर दिखाई दे रही होगी। तो इसी तरह हम यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें देखेंगे और जो सेपरेशन की जाती है, ठीक है, उनको क्या क्या हम कहते हैं, ठीक है, उन सेपरेशन कितने टाइप्स की होती हैं, इन सभी के बातों के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो आपने हमारे साथ वीडियो के एंड तक बने रहना है। तो यहाँ पर शुरू करते हैं हम कि हम सबसे पहले बात करें अगर हम अनाज की, ठीक है, तो अनाज से हम क्या करते हैं कि grain is separated from stalks. कि स्टॉक्स क्या होता है कि जो घास फूस नहीं होती, ठीक है, अनाज से हम क्या करते हैं कि जो भी जो भी हमारी फसलें हैं उसमें से हम घास फूस निकाल देते हैं, ठीक है। तो जब हम उसकी कटाई कर रहे होते हैं तो वो क्या होता है, वो भी तो एक प्रकार से कह सकते हैं कि सेपरेशन ही की जाती है। और इसी तरह आप यहाँ पर पिक्चर देख पा रहे हैं कि जैसे कि बटर निकाला जा रहा है, ठीक है, मिल्क या फिर दही से। तो यहाँ पर और भी बहुत सारी यहाँ पर आपको चीज़ें देखने को मिलती हैं कि कई बार आप दलिया या फिर पोहा खा रहे होते हैं, ठीक है, या फिर आपने कोई सब्जी खा रहे होते हैं तो उसमें कभी कभार मिर्च आ जाती है, ठीक है, तो आप मिर्च को क्या करते हैं, आप मिर्च को बड़ी केयरफुली से आप उसको निकाल देते हैं ध्यान से और उसको बाहर फेंक देते हैं, ठीक है, क्योंकि मिर्च आपको फिर बहुत ज़्यादा कौड़ी लगेगी। तो इसी तरह हम इसका आप कह सकते हैं कि जो मेन रीज़न है कि हम अनवांटेड चीज़ की जो हमें हमारे लिए ज़रूरत नहीं है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि दोनों चीज़ों को हम अलग अलग रखना चाहते हैं, तो इसलिए हम उन दोनों को चीज़ों को अलग कर देते हैं। और यहाँ पर अगर हम मेथड्स की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर मेथड्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सेपरेशन के मतलब कि कोई चीज़ अगर हम अलग कर रहे हैं तो उसके तरीके भी तो बहुत सारे अलग अलग होंगे ना। जैसे कि अगर पानी में नमक मिल गया है, ठीक है, तो अगर इन दोनों को अलग करना हो तो अगर यहाँ पर कोई घास फूस है, ठीक है, जैसे कि कोई आप अनाज है, जैसे चावल हो गया, दाल हो गया, या फिर जो आपकी वीट है जिसको हम कनक या फिर गेहूँ कहते हैं, तो उसमें छोटे छोटे पत्थर होते हैं, तो उसको निकालने के लिए कौन कौन से तरीकों का इस्तेमाल किया जाता है। ऑब्वियस सी बात है, फिर अलग अलग चीज़ें होंगी, उनको अलग अलग तरीकों से निकाला जाता है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर हैंड पिकिंग की, ठीक है, तो हैंड पिकिंग कैसे इसका कब यूज़ किया जाता है, तो यहाँ पर आपको हैंड पिकिंग अगर आप देखेंगे वर्ड, तो यहाँ पर आपको पता लग रहा होगा कि जो ये हैंड पिकिंग है यहाँ पर एच हैंड से बना हुआ है, ठीक है, मतलब यह है कि इसमें हाथ का यूज़ किया जाएगा। तो ये हाथों का यूज़ करके जो बड़े बड़े पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, उसको यहाँ पर जैसे कि आप आपने अगर गेहूं से या फिर जो चावल होता है या फिर जो दालें होती हैं, ठीक है, उसको बनाते टाइम हम क्या करते हैं, उसमें से पत्थर कह लीजिए या फिर कोई थोड़ा बहुत कोई और भी मटेरियल हो सकता है जो कि अनवांटेड होगा, तो हम उसको क्या करते हैं, उसको हम निकाल देते हैं, ठीक है। तो उसको हम क्या कहते हैं, इसको हम हैंड पिकिंग कहते हैं। ये आपका पहला कह सकते हैं कि मेथड ऑफ सेपरेशन का ये पहला है, ठीक है, मेथड है। अगर हम बात करें यहाँ पर थ्रेशिंग की, तो थ्रेशिंग में क्या किया जाता है, तो थ्रेशिंग को करने के लिए आप यहाँ पर पिक्चर देख रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर कह सकते हैं कि जो भी गेहूं है, ठीक है, अगर उसको अलग करना है, ठीक है, जो भी वहाँ की फसल है उसको पीट कर उससे अलग किया जाता है, ठीक है। जो भी अनाज है उसमें से जो बड़े बड़े कह सकते हैं कि जो घास फूस है बड़ी बड़ी, ठीक है ना, तो जो उसको हम पीट कर अलग करते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम थ्रेशिंग का नाम देते हैं, ठीक है ना। तो इसको या फिर हाथों से भी किया जा सकता है, या फिर आजकल अगर आप देखेंगे तो मशीनों का भी बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाने लग गया है। बट मशीनों का प्रयोग करने से आपको सिर्फ एक समस्या ये आती है कि उसमें जो अनाज है वो बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है, ठीक है ना। आप समझ पा रहे होंगे, तो आप अगर आपको पता होगा कि ग्रामीण इलाकों में ये खेती वगैरह की जाती है तो कैसे इन सबको ये काम होते हैं वो किए जाते हैं। बट हमें ये टर्में ही यहाँ पर मेन देखनी है, एग्जाम में यही पूछी जाती है कि थ्रेशिंग या फिर जैसे हमने कल पढ़ा था ना गिनिंग क्या होती है, आपका ये होमवर्क है, अगर आप ये वीडियो को देख पा रहे हैं तो आपको ये लिखना है कि गिनिंग कौन सी प्रोसेस थी, इसमें हम कौन कौन सी चीज़ों को अलग करने के लिए, ठीक है, इसका हम यूज़ करते हैं गिनिंग का। कल हमने गिनिंग की प्रोसेस पढ़ी थी, ठीक है ना। तो अगर हम यहाँ पर बात करें, अब तीसरी यहाँ पर प्रोसेस है विनोइंग, ठीक है, ये सेपरेशन की कह सकते हैं कि प्रोसेस है एक और। विनोइंग में क्या करते हैं, तो यहाँ पर आपको एक पिक्चर दिखाई दे रही होगी, ठीक है, एक महिला यहाँ पर है, तो ये यहाँ पर जो भी इनका अनाज है, ठीक है, इसमें से ये आपको इधर घास फूस या फिर थोड़ी बहुत जो मिट्टी धूल मिट्टी है वो उड़ती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर जो एयर होती है, ठीक है, विंड होती है, उसका यहाँ पर यूज़ किया जाता है। जैसे कि जो ये अनाज होगा, ठीक है, वो तो होगा भारी, ठीक है, तो इसको जब ऊपर से नीचे गिराएंगे तो हवा चल रही होगी, ठीक है, तो इसको इसका यूज़ भी उस टाइम पर ही किया जाता है जब हवाएं चल रही होती हैं। अगर हमने बिजली बचानी है तो फिर ये इस्तेमाल किया जा सकता है जो नेचुरल हवाएं हैं, प्राकृतिक तौर पर जो हवाएं चल रही हैं, विंड चल रही हैं। अगर हमने ये मेथड नहीं यूज़ करना, ठीक है, हमें तो फिर हम जो फ़ैन होता है, ठीक है, उसका हम यूज़ कर सकते हैं। तो जो विनोइंग की प्रोसेस है इसमें हम मिक्सचर होता है जो, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, हस्क और यहाँ पर जो भी अनाज है इनका। तो इसमें जो हल्का कंपोनेंट है, ठीक है, हल्का पार्ट को अलग करने के लिए जो भारी है, क्योंकि अगर यहाँ पर यहाँ से गिराया जा रहा है तो जो भारी पार्ट होगा तो वो क्या होगा, ये जो भारी पार्ट है वो नीचे गिर जाएगा और जो जो हल्का पार्ट है वो क्या हो जाएगा, वो हल्का पार्ट इधर आ जाएगा, ठीक है ना, उड़ जाएगा। तो इस तरह इसका, इस प्रोसेस का हम क्या नाम देते हैं, इस प्रोसेस को हम विनोइंग नाम देते हैं। और बाद में इसी का हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जो ये हस्क है, ठीक है, जो भी थोड़ी बहुत ये मटेरियल बच गया, कई बार हम इनको पशुओं को खिला देते हैं, ठीक है ना, तो क्योंकि पशु तो उसको खा ही सकते हैं। अगर हम यहाँ पर बात करें यहाँ पर हमारी फोर्थ प्रोसेस की, तो यह है सीविंग, ठीक है। सीविंग में मेनली क्या होता है कि जो जैसे कि आप आटा है ना, आटा आपको पता होगा कि जो रोटी है वो आटे से ही बनती है, ठीक है, जो फ्लोर होता है, ठीक है, इंग्लिश में इसको फ्लोर कहते हैं। तो यहाँ पर जो रोटी बनाई जाती है तो उसको बनाने के टाइम हम क्या करते हैं, पहले आटो आटे को एक छाननी टाइप होती है, ठीक है, हम उस छाननी में उसको रख देते हैं और उसको रखने के बाद हम उसको थोड़ा थोड़ा सा हिलाते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको यहाँ पर एक पिक्चर भी दिखाई दे रही होगी, बट ये सीमेंट के लिए इसका यूज़ किया जा रहा है, ठीक है, क्योंकि हमने जो घर बन, बनवाने होते हैं तो उसमें जो सीमेंट होता है इसको भी थोड़ा सा साफ़ किया जाता है, जो बड़े बड़े पत्थर होते हैं, ठीक है, और बाद में उस पत्थर को भी निकाल कर थोड़ा सा कह सकते हैं कि एक उसको भी पीस दिया जाता है। तो ये तो चलो वैसे मैंने आपको बता दिया, बट यहाँ पर जो सीविंग की प्रोसेस है ये आप देखते हैं कि जो घरों में आपको यहाँ पर एक पिक्चर भी दिखाई दे रही होगी, तो यहाँ पर जो आटा है उसका इसमें जो भी थोड़े बहुत बड़े बड़े सब्सटेंस होंगे, ठीक है, क्योंकि गेहूं को पीसते टाइम यहाँ पर काफ़ी चीज़ें होती हैं जो उसमें आ जाती हैं जो कि अनवांटेड होती हैं, ठीक है, जो कि हस्क कह सकते हैं कि थोड़े से बड़े हो सकते हैं, तो वो उसको निकालने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं, ठीक है ना। तो इसको हम, इसकी प्रोसेस को हम क्या नाम देते हैं, सेविंग, इस प्रोसेस को हम नाम देते हैं। तो सेविंग का अगर हम देखें तो सेविंग का जो ये जो प्रोसेस है या फिर जो सेपरेशन की जो टेक्निक है तो ये यूज़ की जाती है कब, जब मिक्सचर में जो साइज है, ठीक है, जैसे कि जो आटा नीचे गिर रहा है, ठीक है, वो तो बहुत पतला होगा और जो इस छाननी में रह जाएगा वो थोड़ा सा बड़ा होगा, ठीक है। तो हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के कंपोनेंट्स को अलग करने के लिए हम सीविंग का यहाँ पर इस्तेमाल यहाँ पर करते हैं। यहाँ पर आपको पेबल्स एंड स्टोन्स, ठीक है, ये भी सीमेंट में से निकालते हुए आपको दिखाई दे रहे होंगे। अगर हम यहाँ पर बात करें कि यहाँ पर और भी बहुत सारी प्रोसेसेस होती हैं, ठीक है, जैसे कि कि सेडिमेंटेशन, डिकेंटेशन एंड फिल्ट्रेशन। तो यहाँ पर कई बार ऐसी चीज़ें आ सकती हैं जैसे कि जिनका प्रयोग हमने अभी जो देखा ना कि सीविंग देख लिया हमने, विनोइंग देखा, और उसके पहले अगर हम बात करें थ्रेशिंग देख लिया, हैंड पिकिंग देख लिया, तो यहाँ पर इन सभी का तो ये तो लिमिटेड ही चीज़ों की कर सकते हैं ना। तो बाकी जैसे कि अगर पानी से हमने कोई सफाई करनी है, ठीक है, पानी से कुछ इम्प्योरिटीज़ निकालनी है, तो वो कैसे निकालेंगे, जैसे कि आप फिल्टर वाला पानी भी पीते हैं, ठीक है, तो कई बार आप देखते हैं कि जो बहुत ही गंदा पानी होता है वो फिल्टर उसको भी वो पानी है वो सही कर देता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम इन्हीं प्रोसेस के बारे में देखेंगे, जैसे कि अगर आपने देखा होगा कि दाल या फिर आप कुछ भी बनाने के टाइम आप क्या करते हैं कि उसको पहले पानी में डालते हैं, ठीक है। तो पानी में डालने से क्या होता है कि जो अनवांटेड मटेरियल होता है या फिर वो ऊपर आ जाता है, जैसे कि धूल मिट्टी होती है, ठीक है, उसको हम बाद में उस पानी को गिरा देते हैं। तो ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें यहाँ पर सेडिमेंटेशन की, जो पहली प्रोसेस है, इसको हम कैसे यूज़ करते हैं, तो जैसे कि जो भारी सब्सटेंस होता है, ठीक है, जैसे कि आपने पानी में मिला दिया, कोई भी अनाज है या फिर कोई भी मिक्सचर है, ठीक है, तो आपने क्या किया, आपने उसमें पानी डाला, तो उसमें जो भारी सब्सटेंस होगा, जो बहुत ज़्यादा हैवी होगा, वो तो रह जाएगा पानी के नीचे, ठीक है, पानी के नीचे दबा जाएगा और बाद में इसको, इस प्रोसेस को हम कहेंगे सेडिमेंटेशन, ठीक है ना। तो अगर हम उस पानी को निकाल देंगे बाद में, ठीक है, तो जब पानी को निकाल दिया जाएगा, क्योंकि पानी में अब जो मिट्टी होगी वो मिक्स हो जाएगी, तो उस पानी को जब हमने निकाल दिया तो उस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, डिकेंटेशन, ठीक है ना। तो आपने इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ये दोनों साथ साथ में ही चल रही हैं कि सेडिमेंटेशन क्या है कि जब भी आपने किसी भी मिक्सचर में पानी डाल दिया, ठीक है, पानी डालने के कारण जो भी वहाँ का सब्सटेंस होगा वो भारी होने के कारण नीचे रह जाएगा और उस सब्सटेंस में जितने भी अनवांटेड पार्टिकल्स होंगे, जैसे कि घास फूस हो सकती है या फिर मिट्टी वगैरह हो सकती है, तो वो सारे ऊपर आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद हम उस पानी को जब निकाल देंगे तो उसको हम कहेंगे डिकेंटेशन, ठीक है ना। तो आपको ये याद रखना है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल भी दिया जा रहा है कि अगर हम यहाँ पर सेपरेशन करेंगे, टू लिक्विड्स हैं यहाँ पर, ठीक है, दो लिक्विड क्या होता है, जैसे कि पानी हो गया, तो यहाँ पर कई बार ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे कि यहाँ पर ऑयल है और यहाँ पर जो वाटर है, ठीक है, तो ऑयल और वाटर को हम मिक्स करेंगे तो वो मिक्स होंगे नहीं, कुछ टाइम के लिए तो हो जाएंगे बट वो ज़्यादा टाइम के लिए नहीं होंगे। बट यहाँ पर अगर हम उसको मिक्स करने के बाद, ठीक है, हम उसको थोड़े टाइम तक क्या करेंगे, उसको वहीं पर पड़ा रहने देंगे और कुछ टाइम के बाद अगर हम देखेंगे तो जो ये ऑयली सब्सटेंस होगा वो एकदम ऊपर आ जाएगा, जो वाटर होगा वो नीचे रह जाएगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अब दूसरे बीकर में, अब दूसरे बर्तन में क्या करेंगे, अब उस तेल को निकाल देंगे जो भी ऑयल होगा। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इसको हम डिकेंटेशन कहते हैं, ठीक है ना। आपने इसको समझ लेना है ढंग से। अगर हम यहाँ पर बात करें फिल्ट्रेशन की, तो ये फिल्ट्रेशन वाली प्रोसेस क्या है, तो यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल दिया जा रहा है कि यहाँ पर आपने क्या किया कि चाय में से, अगर आपने क्या किया कि चाय में से चाय पत्ती निकालनी है तो आप क्या करेंगे, चाय बनाई और रख दिया उसको, तो यहाँ पर आपने रखने के बाद जो चाय पत्ती होगी वो नीचे रह जाएगी। तो आपने क्या किया, आपने वो जो चाय थी वो आपने अपने दूसरे बर्तन में डाल दी, ठीक है ना। तो इससे क्या होगा कि आप देख पाएंगे कि उसमें थोड़ी बहुत बहुत ना चाय की जो पत्ती है वो उसमें रह जाएगी, ठीक है। तो इसलिए हम इसमें डिकेंटेशन का यूज़ नहीं करते, ठीक है, चाय के लिए। उसके लिए हम क्या करते हैं, फिल्ट्रेशन, कि वहाँ पर हम जो छाननी है उसको हम रख देते हैं और उसमें से हम जो चाय पत्ती है वो अलग करते हैं, ठीक है ना। तो आप ये भी देख लेना। और यहाँ पर अगर हम कई बार बात करें कि टैप से जो गंदा पानी आता है, ठीक है, तो हम ये इकट्ठा करते हैं जैसे कि या फिर तालाबों से या फिर नदियों से, तो वो कई बार थोड़ा सा मिट्टी वाला पानी होता है, ठीक है, या फिर आप बारिश के पानी की बात कर लें, तो इसमें से अगर हमने कुछ इनसॉल्युबल इम्प्योरिटीज होती हैं जैसे कि सॉइल फ्रॉम द वाटर, ठीक है ना, तो इसको हम कैसे अलग कर सकते हैं इसके बारे में भी हम देख लेते हैं। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसके लिए हम जो फिल्टर पेपर है, ठीक है, उसका हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि फिल्टर पेपर में जो वो होते हैं बहुत ही ज़्यादा स्मॉल होते हैं, ठीक है, जो पोर्स होते हैं, जो छेद होते हैं बहुत ज़्यादा स्मॉल होते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना कि जो भी एक यहाँ पर लिखा भी हुआ है फिगर नाइन में, folding a filter paper to make a cone, कि इसका कोन बना लिया गया, ठीक है। बाद में यहाँ पर पानी डाला गया, ठीक है, जो भी इम्प्योर वाटर था, तो इसके कारण ये जो ये जो क्या था ना फिल्टर पेपर, इसने सारा कुछ अब्जॉर्ब कर लिया, ठीक है, जो भी अनवांटेड चीज़ थी उसको अब्जॉर्ब कर लिया और जो शुद्ध पानी था सिर्फ वो ही इस बीकर में आकर गिरा, ठीक है। तो हम इसका भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पर बात करें इवेपोरेशन की, अब ये दूसरी प्रोसेस आ गई है, ठीक है ना, आपने ये भी ध्यान में रखना है। इवेपोरेशन क्या होता है, तो इवेपोरेशन को हम कहते हैं हिंदी में वाष्पीकरण। तो ये वाष्पीकरण कैसे होता है, तो आपको यहाँ पर एक बीकर दिखाई दे रहा होगा। ऑब्वियस बात है कि आप सर्दियों में कई बार, ठीक है, आजकल तो मान लीजिए चलो गीज़र भी है, ठीक है, तो अगर कई बार आपने गैस पर पानी गर्म किया होगा या फिर आप वैसे गम, पानी गर्म करते होंगे, तो आपको क्या दिखाई देता है कि जो पानी होता है वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाता है, ठीक है। वो कम क्यों होने लग जाता है, ठीक है, तो वो जो पानी होता है वो इतना ज़्यादा गर्म होने के बाद वो भाप का रूप बदल लेता है, ठीक है ना। जैसे कि जो पानी होता है, जैसे कि जो बारिश होती है, ये बारिश वाला जो कंसेप्ट है वो इसी तरह होता है कि जो पानी होता है वो भाप बनकर पहले जाता है आसमान में, आसमान में फिर वो ठंडा होने के बाद काफ़ी टाइम पर बाद जब वो ठंडा हो जाता है तो ठंडा होने के बाद जो बारिश है वो होती है। तो इसके बाद हम ये देखते हैं कि जब ये जो पानी है, ठीक है, जब ये पानी ऊपर चला जाता है, ठीक है, तो ये क्या, इस प्रोसेस को हम कहते हैं इवेपोरेशन, ठीक है। तो जो पानी से जो ये प्रक्रिया है, ठीक है, पानी से भाप बनने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, evaporation. The process of conversion of water into water vapour is called evaporation. तो यहाँ पर अगर आप समुद्री पानी को देखते होंगे, ठीक है, तो समुद्री जो जल है, तो आपको ये पता है कि नमक कैसे बनाया जाता है, ठीक है। तो नमक यहाँ पर बताया जा रहा है कि वहाँ पर गड्ढे टाइप होते हैं, तो वहाँ पर पहले उसमें समुद्रों का पानी डाल दिया जाता है। तो पानी जब सूरज की किरणें वहाँ पर पड़ती हैं, तो जब वो पानी एकदम से सूख जाता है, तो एकदम से सूखने के बाद वो क्या होता है कि जो पानी में वहाँ पर आपको सिर्फ नमक ही दिखाई देता है, ठीक है। बाद में बाद में उसको फिर मैन्युफैक्चर किया जाता है थोड़ा बहुत, ठीक है, उसकी जो उसमें जो अनवांटेड थिंग्स होती हैं फैक्ट्रीज में, ठीक है, उसको अलग करके अच्छे से नमक यहाँ पर बनाया जाता है, ठीक है ना। तो ये एक बात थी। और अगर हम यहाँ पर बात करें कि यहाँ पर और भी बहुत सारे ज़्यादा प्रोसेस हैं सेपरेशन के लिए, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आप एक ही मेथड से किसी सब्सटेंस को अलग नहीं कर सकते। मान लीजिए कि आप जो सैंड है, ठीक है, जो मिट्टी है और जो नमक है, ठीक है, वो मिक्स हो गया है, अब आप उसको कैसे अलग करेंगे, ठीक है। अब ये तो थोड़ी सी प्रॉब्लम वाली बात आ गई ना, बट अगर आप ये साइंस वाला लेक्चर देख रहे हैं तो आपको ये प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा मुश्किल लगेगी नहीं, क्योंकि हम यहाँ पर उसी टेक्निक को देखेंगे। तो क्या करेंगे हम हम एक बीकर लेंगे, ठीक है, एक बर्तन लेंगे, उस बर्तन में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, ठीक है ना। तो इसी मिक्सचर में जो जहाँ पर हमने नमक और ये जो मिट्टी है वो सैंड है वो डाली होगी, तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, जो यहाँ पर सॉरी जो ये सैंड है, जो भी रेता टाइप है, ठीक है, हम इसको रेतीली मिट्टी को क्या करेंगे, इसको उसमें मिक्स कर देंगे और उसमें पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद हम उसको कुछ टाइम तक वहाँ पर छोड़ देंगे, ठीक है। अब क्या होगा कि जो मिट्टी होगी वो क्या हो जाएगी, वो बिल्कुल ही एकदम से बीच में कह सकते हैं ना, एकदम से नीचे वो खड़ी हो जाएगी, ठीक है ना, मिट्टी वहाँ पर सेटल हो जाएगी। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसको हम डिकेंटेशन की मदद से, ठीक है, डिकेंटेशन क्या था कि आपने उस बर्तन से, ठीक है, क्या किया, आपने उस पानी को दूसरे बीकर में डाल लिया, ठीक है ना, तो उसमें क्या रह जाएगा, अब उसमें पानी और जो भी हमारा नमक था वो रह जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर एक पिक्चर दिखाई दे रही होगी, ठीक है, यहाँ पर पिक्चर दिखाई दे रही है। तो ये केटली है, कैटल जिसको हम कह देते हैं। तो इस कैटल से पहले इसको गर्म कर किया गया, तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर जो भाप है, ठीक है, यहाँ पर उन्होंने आइस भी रखी हुई है, तो यहाँ पर इस भाप को यहाँ पर ऐसे लाया जा रहा है। तो ये जो भाप यहाँ से निकल रही है, ठीक है, वो भाप निकल कर यहाँ पर सॉलिड में यहाँ पर, क्योंकि वो ऊपर जाते ही ठंडी हो जा रही है, ठीक है। मैंने ऑलरेडी आपको बताया था कि जो बारिश होती है वो कैसे होती है, ठीक है, क्योंकि वो जो भाप होती है वो ऊपर जाकर ठंडी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप भी देख पा रहे होंगे, यहाँ पर इन्होंने आइस रखी हुई है, तो ये भाप ठंडी होकर यहाँ पर इसको पानी में तब्दील किया जा रहा है और लास्ट में जो यहाँ पर बच जाएगा, ठीक है, इस बर्तन में वो क्या बचेगा, वो बचेगा यहाँ पर सिर्फ नमक, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपने ये देखा। अब यहाँ पर ये भी देख लेते हैं कि यहाँ पर जो कंडेंसेशन होता है वो क्या होता है। तो ये जो प्रोसेस होती है कन्वर्जन की, किसकी, वाटर वेपर को हम यहाँ पर जब लिक्विड में चेंज कर देते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर इस डायग्राम में दिखाई भी दे रहा होगा कि जो ये केटली है, केटली से जो यहाँ पर वाष्पित पानी है वो जब इस बीकर में गिर रहा है तो उसको हम क्या कह रहे हैं, इसको हम कह रहे हैं यहाँ पर कंडेंसेशन, ठीक है ना। अगर हम यहाँ पर और भी देख लें कि यहाँ पर सैचुरेशन क्या होता है, ठीक है, तो यहाँ पर सैचुरेशन ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म है। तो यहाँ पर कई बार आपने देखा होगा कि जब आप नमक में क्या करते हैं कि जब आपने पानी में थोड़ा सा नमक डाल दिया, ठीक है, आपने थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाल दिया, तो आप देख पाते हैं कि उस पानी में वो जो नमक है वो एक जगह पर आपको थोड़ा सा पड़ा हुआ वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है, पानी में ही वो घुल नहीं पाता। क्यों नहीं घुल पाता? क्योंकि भाई उसमें उसकी उतनी कैपेसिटी ही नहीं है, ठीक है। अब वहाँ पर और ज़्यादा अगर आप नमक डालेंगे तो वो उसमें घुल ही नहीं सकता, क्योंकि उसकी जो क्वांटिटी है अब उसमें उसकी इतनी ही कैपेसिटी है, ठीक है। इसको हम सैचुरेटेड कहते हैं, ठीक है ना। इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम सैचुरेटेड कहते हैं। बट यहाँ पर इन्होंने एक और बात कही हुई है कि यहाँ पर अगर आप उस पानी को गर्म करेंगे, हीट करेंगे, तो उसमें बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आप जो नमक है उसको डिज़ोल्व कर सकते हैं। बट मैंने आपको सिर्फ ये बताना था कि सैचुरेटेड होता क्या है। तो आपने किसी भी सोल्यूशन में, ठीक है, जैसे कि पानी में नमक डाला तो एक पॉइंट पर ऐसा आ जाएगा कि जो वो नमक है, ठीक है, उसमें और ज़्यादा नहीं घुल सकता, ठीक है, वो उसका हाईएस्ट पॉइंट होगा, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम सैचुरेटेड ही कहते हैं। तो ये हमारा चैप्टर था, उम्मीद है आपको बहुत कुछ यहाँ पर सीखने को मिला होगा। अगर आपको कुछ समझ ना आया हो तो आप हमें वो भी पूछ सकते हैं। सेशन कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो आप अपने इसको दोस्तों के साथ शेयर कर लें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you so much for watching, God bless you all.